वो कहते हैं कि आप लोग बंटी बबली हो। अब बंटी बबली एक यशराज बैनर की फिल्म है, पता ही है, है ना, उसमें वो कॉन मैन होते हैं, कॉन मैन कॉन वुमेन, लूटते हैं लोगों को, ठगी करते हैं। ये बंटी बबली का प्लॉट है, इन केस किसी ने ना देखी हो। और मैं इसमें जो दूसरी फिल्म आई थी उसकी बात नहीं कर रहा, ओरिजिनल की। तो वो कह रहे हैं आप लोग बंटी बबली हो। और फिर उस रिमार्क के एवज में जो उन्होंने बताया कि Navneet Rana कह रही हैं कि उनको जब खार के थाने में रखा गया तो प्रताड़ित किया गया, पीने को पानी नहीं दिया गया,
सर खार में नहीं, सांता क्रूज पुलिस में लॉकअप की बात है, लॉकअप की सर।
लॉकअप में लॉकअप में रखा गया तो आपको जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल, पानी नहीं दिया गया, वॉशरूम नहीं जाने दिया गया।
इन्होंने yes hundred percent hundred percent sir मैं आपको बताती हूँ, पूरी रात मैं सर आपको बताती हूँ पूरा लॉकअप में।
फिर उन्होंने, मैं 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 आपका पूरा वर्जन सुनूंगा, मैं सवाल पूरा कर लूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि उन्होंने Navneet Rana ने ये सब इल्ज़ाम लगाए, कोर्ट में भी ये बात कही, सब कही, लेकिन सीसीटीवी रिलीज हुआ तो उसमें देखा कि पति पत्नी आराम से मेज़ कुर्सी बैठे हुए चाय पी रहे हैं।
सर वो घटना सर वो घटना है जब हमें अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन लेके जाया जाता है और उस वक्त 153 ए लगता है, जो it is a bailable offence.
तो आपका क्या पक्ष है? हम्म
हम लॉ मेकर हैं सर, हमें उतना तो पता है।
हम्म हम्म
हम पुलिस स्टेशन क्रिमिनल तो है नहीं, हर रोज़ पुलिस स्टेशन जाते हैं।
हम्म
तो जब हम पुलिस स्टेशन हमें लेके गया गया फोर्सफुली लेके गए, सुबह से पूरा प्रोटेस्ट चालू था, डीएसपी घड़ी घड़ी घर में आ रहे थे, पंद्रह बीस पुलिस हमारे घर के बाहर थे, फोर्सफुली पूरा घटना क्रमांक हुआ, फिर वो लेके गए। लेके जाने के बाद उन्होंने कहा कि आपकी बेल की प्रोसीजर चालू है मैडम, और जब तक आपकी बेल प्रोसीजर होती है तब तक आप ये चाय पीजिए।
आप चाय पीजिए।
This was the line sir, उन्होंने जो बोली, और वो उस समय हमने वो चाय, कॉफ़ी चाय जो भी थी वो हमने ली। उसके बाद पौने बारह बजे, बारह बजे वो हमको सांता क्रूज पुलिस स्टेशन के लिए बोलते हैं कि यहाँ पे सेफ नहीं है तो हमें आपको सांता क्रूज पुलिस स्टेशन लेके जाना है और वहाँ पे आपको पीआई के कैबिन में हम बिठाएंगे और सुबह आपको कोर्ट में पेश करेंगे। हमने बोला ठीक है, हम इतने मैच्योर्ड हैं सर, हम लड़ाई कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो हमें पता है कि यहाँ नहीं सेफ वहाँ रखेंगे। तो आई हम दोनों ने कहा कि ठीक है हम जाएंगे। लेके गए हमें, जाते बराबर उन्होंने लॉकअप में डाल दिया सर। उस रात में बारह साढ़े बारह के एक बजे के बीच का ये पूरा समय है सर। रात में उस समय से लेकर सुबह पौने पौने पाँच साढ़े पाँच बजे तक मैं ऐसी खड़ी थी सर लॉकअप के अंदर। ना ही मुझे मैट दिया गया, ना ही मुझे पानी दी गई, ना ही मुझे चटाई दी गया वहाँ पे। फिर सुबह पौने पाँच या पौने छः बजे कांस्टेबल को एक बोलते हैं ना इंसानियत कहीं ना कहीं दिखती है कि मैडम आप पूरी रात से खड़े हैं, आप बैठे भी नहीं। तब जाके वो काबोर्ड लेके आते हैं, जिसके हम पुट्टों के वो बॉक्स नहीं बनाते हैं, वो और एक मैट लेके आती है।
हम्म
तब जाके मैं वहाँ पर बैठती हूँ सुबह साढ़े पाँच पौने छः बजे तक। एक महिला को, एक लोक प्रतिनिधि को, एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को आप इस तरीके से बिहेव लॉकअप में करते हैं सर। उन्होंने खार पुलिस स्टेशन का रिलीज़ किया, हमने लॉकअप की फुटेज मांगी है सर।
बारह बजे की बात है।
उसके बाद जब जेल लेके जाया जाता है, जेल में भी वो जिस तरीके से 27 तारीख को मुझे जेल के जो सीनियर डॉक्टर है वो आके कहते हैं कि she is got a problem, और कांस्टेबल खुद मुझे सुबह शाम देखती है कि मैं कितनी पीड़ा में उस लॉकअप में, उस जेल में हूँ। जब वो कहते हैं, डॉक्टर चेकअप करते हैं, डॉक्टर लिख के देते हैं कि भाई इमीडिएटली इनको हॉस्पिटल लेके जाया जाए, इनका ये सीटी स्कैन और एक्सरे होना और she should get medical treatment. ये डॉक्टर के लेखी वर्ड्स हैं सर उस जेल में। उसके बाद भी मुझे चार तारीख तक जेल से बाहर नहीं लेके जाया गया। This was the treatment sir जो उनके अंडर में। जब मैंने उनको क्वेश्चन किया क्यों ऐसे ट्रीट कर रहे हैं, हमें ऊपर से आदेश है कि आपको कहीं मूव ऑन नहीं करना है हमको। उस दिन लेके जाया जाता है जिस दिन टीवी में फ्लैश होता है कि Navneet Rana Ravi Rana की बेल हो गई है। उस दिन मेरे सर पे खड़े होते हैं कि आपको अभी जाना ही, बिकॉज मैंने उनको कहा था इसका जवाब तुम्हें देना पड़ेगा कि मैं इतने पीड़ा में इतने दिन आपने मुझे जेल में विदाउट एनी रीज़न रखा है, तो इसका जवाब आपको ज़रूर देना पड़ेगा। उसके बाद मैंने चार दिन लीलावती हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट ली।